JAI JANSHAKTI से मैं आपका होस्ट एंड दोस्त राहुल निमेश आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel JAI JANSHAKTI में। माय डियर फ्रेंड्स, वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, कहीं से वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। यदि आप वीडियो स्किप कर देते हैं तो आपको प्रॉपर जानकारी नहीं मिल पाएगी। माय डियर फ्रेंड्स, आप लोगों के लिए एक बैड न्यूज़ है, आपसे रिक्वेस्ट है कहीं से वीडियो स्किप ना करें। जैसा कि आप लोग थंबनेल में देख ही पा रहे होंगे, अगर आपने भी किसी भी mobile loan app से लोन लिया है जो कि आरबीआई ऑथराइज्ड है, उसके लिए एक नया कानून पास आउट हुआ है। अगर आप उसका भुगतान नहीं करते हैं तो आपके ऊपर पुलिस केस होगा दर्ज, पुलिस कार्रवाई करेगी। इसकी मैं आपको संपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। आप लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है, वीडियो को आप कहीं से स्किप ना करें। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट किए हैं, पहली बार जुड़े हैं, तो आपसे मेरा निवेदन है जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके एक तो देखिए हमारी वीडियो को शेयर करें, ठीक है। और हमारी वीडियो अगर अच्छी लगती है, आपको लगता है कि जो हमारी इन्फॉर्मेशन आपके लिए इन्फॉर्मेटिव है, तो आप वीडियो को लाइक भी कर दें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करेंगे उससे क्या होगा, कोई भी हमारी वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। बट जब तक आप बेल आइकन नहीं दबाएंगे तब तक नहीं मिलेगा। तो जब भी सब्सक्राइब करें बेल आइकन को जरूर दबाएं। गाइस, जैसा कि आप लोगों को बता दूं, मेरे एक सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने लोन लिया था क्रेजी बी से, ठीक है। क्रेजी बी लेंडर के बारे में आप अच्छी तरीके से जानते होंगे। तो गाइज़, वह उसका लोन का भुगतान नहीं कर पा रहे हैं, किन्हीं कारणों से, आ, उनकी कोई समस्या होगी, कोई पर्सनल रीजंस रहे होंगे जिस वजह से वो पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं। तो देखिए, उन्हें लगातार जो कंपनी के रिकवरी एजेंट हैं वो परेशान कर रहे हैं, उन्हें डरा रहे हैं, उन्हें धमका रहे हैं। और अब इन कंपनी वालों ने एक नया हथकंडा आजमा लिया है। मैं आपको बताता हूँ, इनके जो ये रिकवरी एजेंट हैं, इनका कहना है कि अब जो भी व्यक्ति आरबीआई ऑथराइज्ड एप्लीकेशन से लोन लेगा और उसका पेमेंट नहीं करेगा, तो देखिए एक नया कानून पास आउट कर दिया है, अब आपके ऊपर पुलिस केस दर्ज हो जाएगा। ये बात इन लोगों के द्वारा बताई जा रही है। आप देखिए स्क्रीन पर मैसेज भी देख पा रहे होंगे, एक व्यक्ति ने मैसेज किया है इस, इनको कि आपके ऊपर फोर ट्वेंटी केस होगा। आप लोग देख लीजिएगा अगर आप इतने समय के अंदर अंदर भुगतान नहीं करते हैं। तो देखिए गाइज़, मैं आपको बता दूं, ऐसा कोई भी कानून ना तो पास आउट हुआ है और ना ऐसा कोई भी कानून पास आउट होगा, क्योंकि देखिए ये एक सिविल मैटर है और सिविल मैटर में कभी भी पुलिस हस्तक्षेप नहीं करती है। पुलिस हस्तक्षेप कब करती है? अगर आपको कोई कोर्ट का नोटिस भेजा गया है, कोर्ट की तरफ से आपको समन भेजा गया है और आप उसको इग्नोर करें, आप उसका जवाब ना दें, तब जा कर के आपके वारंट इशू होते हैं, उसके बाद में पुलिस आती है, ठीक है। लेकिन ऐसे कभी भी पुलिस नहीं आती है, ये एक सिविल का मैटर है। और मेरे देखने में आया है कि हज़ार दो हज़ार के लिए कोई भी कंपनी।
में नहीं जाती है। तो देखिए, ये जो आपको बता रहे हैं कि नया कानून कानून पास आउट हो गया, ये हो गया, वो हो गया, ये सिर्फ और सिर्फ इनकी बकवास है। आप इन लोगों से डरे ना, आप इनसे घबराए ना। अगर आपके पास में पैसे की व्यवस्था नहीं है, आप कंपनी को डायरेक्टली ईमेल करें और ईमेल करके कंपनी को सूचित करें कि देखिए मेरे पास में इस समय पैसे की व्यवस्था नहीं है और मैं पैसा नहीं दे पा रहा हूँ, ठीक है। उनको क्लियरली तरीके से बता दें। और बाकी ये जो रिकवरी एजेंट आपको डरा रहे हैं, धमका रहे हैं, आप इनको इग्नोर करें, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। देखिए, मैं जो भी आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ एकदम जेन्युइनिटी के साथ में देता हूँ, जिससे कि मेरे किसी व्यूअर को किसी प्रकार की हानि ना हो, मेरे किसी व्यूअर को किसी प्रकार का लॉस ना हो। क्योंकि देखिए, मैं आपको बता दूँ, मेरा उद्देश्य है आपको जागरूक करना, आपको अवेयर करना, आपको सत्य से अवगत कराना। मेरा उद्देश्य ये कतई भी नहीं है कि मैं आपकी फाइनेंशियल डेथ करा दूं या आपको किसी प्रकार का नुकसान करा दूं। देखिए, एक अच्छे यूट्यूबर की पहचान तभी होती है तब वो आपको बेहतर तरीके से इन्फॉर्मेशन दे, ये ना कि जो भी मन में आए वो देता चला जाए, देता चला जाए, तो उससे ना आपका लॉस भी हो सकता है। जैसे कि आप लोग एक व्यक्ति को जानते होंगे, यूट्यूब पर अपने आप को गुरु कहता है, वो अब से पहले तो चाइनीज़ लोन एप्लीकेशंस का प्रमोशन करता था और मैं भी आज भी करता है शायद। तो जब पुलिस की कार्रवाई हुई तो उसने इमीडिएटली क्या किया, अपनी जितनी भी वीडियोस थी उनको प्राइवेट कर लिया। अफसोस की बात बता रहा हूँ, प्राइवेट कर लिया। क्यों कर लिया? कभी मेरे ऊपर एक्शन हो जाए, मेरे ऊपर कार्रवाई हो जाए। देखिए, अगर ये इतना दम रखते हैं बोलने का तो वीडियोस को प्राइवेट क्यों करते हैं? जस्ट मेरा सवाल उस व्यक्ति से है जिसको लोग फाइनेंस का गुरु कहते हैं, और फाइनेंस के गुरु जो होते हैं वो आपको एडवाइस करते हैं कि अगर आपकी कोई भी समस्या हो, छोटी-छोटी समस्या हो, आप उसके लिए लोन ले लें। वो इस प्रकार की एडवाइस करते हैं। किससे लोन ले लें? मोबाइल एप्लीकेशन से। ये होते हैं फाइनेंस के गुरु। लेकिन जहाँ तक मुझे जानकारी है, मुझे समझ में आता है, फाइनेंस का गुरु वो होता है, फाइनेंस एडवाइज़र वो होता है जो कि आपकी समस्या का समाधान ला करके दे सके, आपको बता सके कि कैसे आप अपनी अर्निंग को सेव कर सकते हैं, कैसे आप इन लोन वगैरह से छुटकारा पा सकते हैं, जो फाइनेंशियली आपको स्ट्रोंग कर सके, फाइनेंशियली आपको मदद कर सके। जैसे कि आपने देखा होगा, हमें जब बचपन में हमारे टीचर पढ़ाते हैं, जैसे कि हम एग्जांपल के लिए किसी, मेरे जो टीचर हैं एक मैथ्स के टीचर थे जो कि अच्छी तरीके से पढ़ाते थे, उन्होंने मुझे मैथ्स में सर्वगुण संपन्न बनाया, पूरे तरीके से मैथ को अच्छे तरीके से समझाया, बढ़िया तरीके से। तो हाँ, वो मेरे मैथ्स के गुरु हैं। तो बस यही वाली बात होती है। लेकिन यहाँ तो ये गुरु हैं या फाइनेंस के मामले में आपको बर्बाद कर रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं, आपका क्या लगता है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और आप किस प्रकार की इन्फॉर्मेशन चाहते हैं वो भी ज़रूर बता दें। धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगी है लाइक शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much.